कि अभी हम लोग एक्टूपंचर के बारे में अगली बार फुछा सानाले भी लिया था आज हम लोग सरसरे निगा से सब्सक्रा देख लेते हैं वागे फिर मरेडियन के बारे में जनकरी लेंगे हम लोगों ने देखा था एक्ठूपंचर में इक नदी के माध्यम से मैंने उजारण के शी Okay नदी में जब और कर सिधा जाती है, almost को इसम्हें में कभी जैसे आगे को बोला तक शुल्दी फर्वर करत नदी होती तो इस यह सब बहुत बहुत बढ़ता चला जाता है किसी पॉइंट से बाहर निटाला जाता है अब देखते हूं कि नदी रहती है तो छोटे छोटे नाहर और क्या-क्या निकले नालिया निकले रहते हैं पानी आता जाता रहता है एसे ही मरेडियन होता है अपने सरी में मरेडियन में भी आएसे ही छोटे छोटे अपना घात होते हैं फोंट होते हैं और इन्हीं पॉइंट द्वारा अब देख लिए हर एक मरडियन में सब पॉइंट होते उते इसί को इसी पॉइंड को क्या बोलते हैं एक्टूपंचर पॉइंड बोलते हैं इसी पॉइंड को हम एक्टूपंचर पॉइंड अभी भोला जाता है कि वाटे एक्टूपंचर एक्टूपंचर क्या है अगर अग्यू पंचर के बारे में हमको बताना है तो हम कैसे बताएंगे कि मरेडियन पे जो पाए जाते हैं पॉइंट वही अग्यू पंचर पॉइंट होते हैं मरेडियन पे जो पॉइंट पाए जाते हैं वही अग्यू पंचर पॉइंट होता है हर एक मरेडियन के यह सब पॉइंट होते हैं किसी पॉइंट से हाँ एक और हमको किलियर करना है यह क्या है मरेडियन मरेडियन नदी में क्या बहती है पानी अब मरेडियन में क्या बहता है ची या उर्जा जी या उर्जा मरेडियन की से काते हैं दो उत्तर बंदा यह अपना और नवर ड़िह आइस पें क्यूस्प्षाइब आइक्उपंचर की से काते हैं मरेडियन के ऊपर पाये जाने वाले पॉइंट या मरेडियन पे पाए जाने वाले पॉइंट एकू पंचक पॉइंट बोले जाते हैं और मरेडियन किसे कहते हैं जिस मरेडियन जिसमें ची बहता हो वो मरेडियन कहा जाता है जिसमें उर्जा बहती है वही मरेडियन होता है चाहे जहां पर भी उर्जा बह रही है, वही मरेडियन है, उर्जा कहां से कहां बहती है, उर्जा नीचे से उपर भी बहती है, उपर से नीचे बहती है, सभी जगा अपना बहती है, तो उसी जो उर्जा जहां बह रही है, वही मरेडियन है, दो किलियर हुआ, एक अपना कम हो रही है तो दिर भड़ी में तो आगर तर्या कम हो रही है तो अगर फृटित करते हैं तो अगर वर्ट्र में कम होती है तो टօनली केशन करते हैं अगर उर्जा कम होती है, तो हम टोनिफिकेशन करते हैं, और टोनिफिकेशन किस नीडल से करते हैं, किस दिसा में करते हैं, मरेडियन की दिसा में करते हैं, जिस जिदर मरेडियन जिदर बहर रही है, जहां पर उर्जा बहर रही है, जिस दिसा में, उसी दिसा में हम उसको जो ुर्जा जादा बढ़ जाती है मरेडियन को उसको हम बाहर निकाल देते हैं। कैसे करते हैं। सटेशन के अपोजिए निंच्ट बाहर रही है हमस् सटेशन के अपोजिट करींगे। सिफ निच्छण से कटेंगे। बहुत सारी question answer आगे, इतना clear हो गया है, अब इसके बाद हम लोग बोड़े रहे हैं आगे, काइन साथ, meridian, meridian कितने परता है, अभी देखिए, लिव भी लिखें लिवर को, काइन साथ में 20 हो जाएंगे न, काइन साथ, meridian अगर पूछा जाएगा, काइन साथ, meridian टोटल पूछा जाएगा 20 meridian, 20 meridian में, अभी इस कोपले देखने दिया जांसे, पूरे टोटल meridian में 20 meridian आता है, जिसमें primary meridian 12 होते हैं, अच्छा इस्ट्रा आर्डिनरी meridian होते हैं, जो कि अपने सेलिवस में नहीं हैं, अपने सेलिवस में जो है, क्या क्या है अपने सेलिवस में थोड़ा सांध्यान दे ले रहे हैं, हम लोगों को पढ़ना क्या क्या है, अभी हम लोग meridian पढ़ रहे हैं, meridian के बाद फिर हम लोग meridian कौन कौन से meridian है, और उनमें कितने कितने कॉइंट है, ओं पॉइंट देखेंगे, इसके बाद clock organ देखेंगे, clock organ के बाद फिर दिश्टल पॉइंट आएगा, इस्टल पॉइंट के बाद फिर हम लोग और सारे पॉइंट पढ़े हैं यह सब सारे पॉइंट्स हम लोगों ने पढ़ा है तो आगे हम लोग पढ़ेंगे तो यह मरेडियन के बारे में हम लोगों ले देखा आगे काशी कि 10 में इसने क होईंट्स हुइंटम कि इसमें दो सेंट्रल मेरेडियन बारे में में कोर्य कोर्य कार दिय में absolute की सिंगरेंद हैं इसके बाद लिखेंगे पीसी, इसके बाद लिखेंगे यस्जे या क्रिप टीड़ू, अब इसमें जो है, बात में बतायेंगे पहले एक बार पूरा मरेडियन बता दे रहे हैं, तब कौन इसके साथ में फिर बताते हैं, लीवर, गॉल ब्लाडर, हार्ट, स्मॉल इसके बाद फिर क्या आएगा, इस्टमख, यस्टी, और स्प्रीन, यस्पी, इसके बाद फिर क्या आएगा, लंग, लंग का यलिउ, यलिउ आएगा, फिर इसके बाद यलाई आएगा, यलाई के बाद फिर क्या आएगा, योरिन ब्लॉडर, यूबी, यूबी क्या केड़नी केड़नी हो गया तोटल हो गया अभी आप देखेंगे कितने मरेडियन है हुए बारा एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा अब ये बारा मरेडियन जो हुए इसको हम लीवर बोलते हैं गाल बलाडर हार्ट स्मॉल इंटेस्टाइन पेरिकार और यूररेन बलाडर और गैडनी के आर्टिक और इसके बाद दो मरेडियन जो है एक हो गया प्राइमरी मरेडियन प्राइमरी मरेडियन इसके बाद सेंट्रल मरेडियन Central Meridian में पहला आएगा Rand Meridian Rand Meridian या CV Meridian या Conception Vasels Conception Vasels इसके बाद दूसरा आएगा Governing Vasels Governing Vasels या GB Meridian यही न Governing Vasels या GB Meridian और पहला है Rand Meridian या CV Meridian Conception Vasels इसके दो सेंट्रल हो गए दो सेंट्रल Meridian हो गए अगर क्यूस्टन पूछा जाता है कि Primary Meridian कितने होते हैं Primary Meridian 12 होते हैं Central Meridian कितने होते हैं Central Meridian 2 होते हैं अब बचे कितने? 20 में से बचे कितने? 8 में 6 किसंटा बचे यही मरेडिय कंप्ये आप जो है इक्स्ट्र नीएं का मतलब इतना पढ़ रहे हैं तो में इतना पढ़ रहे हैं हाँ, अपना EC14 में से ही आएगा, अभी पूछा का है, Mmade Meridian, अगर Main Meridian बोल रहा है, 14, 14, अगर Primary Meridian मेरेडियन पूछ रहा है, 12, अगर Central Meridian मेरेडियन पूछ रहा है, 2, तो इध्यान दीजिए, Mane Central Meridian पूछ लिया, भी 6, पूछ सकता है, Mane Central Meridian, पूछ सकता है, Mane Central Meridian, पूछ अब इतना किलिर हो गया, sir? इतना एक्तम किलिर हो गया मेल में क्या होता है जय से परीमेरी Marodion अब ध्यां दीजिदे, sir आप लोग ने देखा थाए एलीमेंट्स एलीमेंट्स कितने होते हैं? कहांच एलिमेंट्स होता है पांच, पाला का नाम है उठ, दूसरे का नाम है फायर, दीसरे का नाम है और्थ, चौथे का नाम है मेटल, और इसका वाइड, एक यहान से देखि एलिमेंट्स के, कौन और इसका नाम है, वाइडियो अब तरी में नरेडियोगा है अब देखिए मैं माया डूसा होwang 25 ए पांच, कौन और थे में आप देख्यां और में एक हैं दो कपपल लोडि नियो को अप har wolli किटना मेरे वालेका付ंट गली इसा श्राला कपल में कितना geldi nagon अच्छा आपने पकड़ा इसका मतलब आप लोगों ने ध्यान से देखा है ठीक है इसका दो ही है लिवर और देवी आप लोग पढ़ किया है लग रहा है फायर में एक एहटी है और इसके बाद तो इसका कपल जोड़ा दुस्रा एक है पी सी अवर दुसरा है तो की अर्थ में क्या है ये सटी एसपी में क्या है यल्ई उ लम्लं और य्लई ली लाज इंतिस्टाइं और इसमें क्या है में वाटर में क्या हैं किड्नी केडी और ब्लेडर ब्लोडर या यूवी किलियर अभ्ध्यान दिए पूड में लीवर मरेडियन गाल ब्लाडर मरेडियन फायर में हाट मरेडियन स्मॉल इंक्रिश्टाइन मरेडियन दो कपल जोड़ायत बेरिकाडियं और संध्याओ आर्थ में इस्टमख और स्व्लेन मेटल में लंग और ऍसटाइन वाटर में kidney और इसमें क्या होता है यह क्यों बताया जा रहा है कि फायर में है उड में है हमको इसी फाई एलिमेंट के हिसाब से डाइग्नोसिस करना पड़ेगा जब हम लोग क्रिप्मेंट करने जाएंगे तो जो डाइग्नोसिस करेंगे इसी फाई एलिमेंट के माध्यों से करेंगे अब है जैसे लेपर समधित कि प्रॉब्लम है है तो हम उड काbench से लपिल यह ऑट समांदित कोई सरी में प्रॉब्लम है कौन को हम अम फूर्ड पॉइंट पर हम देया है तो ऐसे जितने एलीमेंट्स है आब पायर प्रकुम देख रहे हैं ऌब कितने कोई होत impaired फायर एलिमेंट के जड़िये डाइग्नोसिस करेंगे कि इंको क्या तकलिफ हो सकता है। तो सबसे बड़ी महफूर बात है कि अपने फायर एलिमेंट सब और इसमें कौन-कौन से मरेडियन हैं इस सब अपने को आना चाहिए। इतना किलियर हो गया है? अगर किलियर हो गया, अगर किलियर हो गया तभी हम आगे बढ़ेंगे तो समझ में आएगा। अगर किलियर नहीं हुआ है तो एक और फिर सम बताए। किलियर हो गया सर। यसार सर। एक और यसार सर। किलियर हो गया सर। आपको जहां नहीं समझ में आया है मैं बता रहा हूं सबूरंद बताइए कहां पर समझ में नहीं आया है कोई दिक्कत नहीं है कम गेसी किसी को आता जाता रहता है नहीं समझ में आया पूछ लीजिए आप हमने देखा देखा मरेडियन 12 सेंडम स्ट्र मरेडियल मुझ इस अब इसमें हम लोग देख रहा है इई इलिमेंट्स 5 पर अब इसी फाइऑ यहलिए बाद है यह कोपनो कपल जोड़े जोड़े इपते हैं दो कपफल लिए जोड़े बस इतना बहुत में आगया ना अब वह लोग आगे बढ़े हैं तो इसी पर बता दे रहे हैं वार माल इतना पड़ेगा इसी पर हो जाएगा इसके बाद हम लोग लेख लेखे हैं नमबर साथ पॉइंट्स नमबर आप पॉइंट्स इन मरेडियन की नमबर कितने हैं हर एक मरेडियन अभी हमने क्या पढ़ा किये मरेडियन हैं इस मरेडियन में पॉइंट होते हैं इसी पॉइंट पे हम रिट्वर्ण करते हैं उसी का अच्व पंचर कॉइंट होलते हैं अब जैसे इतने सारे हैं थोड़ा साइज पो मैं लंग पर हिसाब से बताओंगा पूरा कि यह समझ में आएगा इसारे ना सर्म कर दो कि जो साइकल हमारा अभी चलने वाला है उसको मैं समझा रहा हूंगो आप देख लीजी अंगली पे देखते हैं तो पहला एक पहले हम इसको डालते हैं कि इतना समझ में आगे हैं कि नंबर एक नंबर दू नंबर तीन फिर नंबर चार नंबर पांच नंबर चीजी अंगल लोगों को यहीं कि होता है जब अब आगे बढ़ा जो पढ़ाई पढ़ रहे हैं इसकी आगे जितनी पढ़ाई पढ़ेंगे अग्डू पंचर में हम लोग आर्गन क्लॉप के हिसाब से चलेंगे आर्गन क्लॉप के हिसाब से ठीक है यही मैं बताने जा रहा हूं आप समझे एक तम समझ में आ जाएगा यह इन्होंने अर्गन को किस हिसाब से रखा है कि पहले जब बच्चा पैदा होता तो उसको थोड़ा सा धक्का मारते हैं किस लिए उसका लंग स्काम करें रोना चालू कर देगा तो पहले उसकी इसाब से उन्होंने लंग रखा है अब जब लंग रखा उन्होंने पना लंग रखा थ। थ। उसको क्या लगाएगा जब बोगले लंग वा裏 उसके रखा को इस ट्रमक का काम चालू होता है तो दूसरा उन्होंने आतना आका वर डिया आ है अर्थ रख दिया इसके बाद उसको भूख लग मतलब इसके बाद कांसा आया है इसके बाद हार्ट हो गयरत सब अपना उसका काम करने लगता है अब उसी नियम से इन्हों ने रखा है अपने को यह समझना है देखिए ध्यान से देखिए कि वह पहले हम लोगों ने यह देखा था ओड फायर अ नंबर वन हम देखिए कि दुश्रे नंबर वन कहुं सा है मेटर उसमें कहुं कहुं सी आगदा थाए कि यह दि ए मंच सेरो मेर्स आंब और आशाई ज्ल पिस्तमक और? स्ले. PST और? ESP. ESP. Okay. इसके बाद? Fire. इसके बाद तिसरा नंबर कौन सा है? Fire. Fire पे कौन सा है? Heart. Heart. Small intestine. Heart. And small intestine. इसमें पूर्सल. अब इसके बाद फिर कौन सा हाया? Water. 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 Hatt. इसमें आया कीडिनी, केडि, और यूबी, अभी जैसे लिख रहा है, लिखते जाएजे मैं बताता हूं, इसके बाद फिर जो है, पाँच्वे नमबर पे क्या आगया, पेस, आया पे की सी, मेरीकार्डियों, और संजिया ओ, यस ये, इसके बाद छठाए नमबर पे क्या आया कि यहीं से गल्दी होती है लोगों कुछ समझ में नहीं आता है यहीं चीज में समझाना चाहता हूँ आज एक दम किलियर हो जाना चाहिए क्लाउक आरगन अभी जैसे मैं उसके इंसाफ से लिख दिया हूँ अब इसके बाद ही फागुला बताने जा रहा हूं ध्यान दिया इन अब यान पढ़ा था इन और यां में ध्यां देळिया एक इन के लाकि यांन खालाओक यांक के बाद फिर क्या अंञा जैसे इन है इन के बाद येंग को दखिए यहां पर हो helped, इन के बाद यां आयगा, फिर क orchidesta ओक होईन हैगा, फिर इनके बाद एन ही आयगा। मैं बता रहा हूँ कैसे पहले इन आएगा फिर यांग हाँ इन आएगा फिर यांग आएगा देखिए जैसे इसमें देखिए लंग से हम स्टार्ट करते हैं यह क्या है इन फिर यह क्या हुआ यांग हुआ लाज इंटेस्टाइड क्या हुआ जैसे अभी इसको हमको क्लॉक ऑर्गन की साथ से देखना है तो फिर क्या होगा जैसे लंग के बाद Malajyeew 5-0-0-3-0-1-2-0-3-0-3-0-3-0-5-0-3-0-2-0-4-0-4-0-4-0-6-0-0-6-0-6-0-6-0-6-0-6-0-4-0-5-0-6-0-8-0-7-0-7-0-7-0-7-%-1-0-7-0-6-0-7-0-7-0 sponsor M7 araiba Z right. basically PST atτού PST atree me PST cannot work with this PST at the center of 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 the center yourself. PST at the center, PST at the center of this center. हाँ एच्टि तो यहां फिर ही अच्टि आगए पिर अभी जो है इन है फिर इन आएगा यांग आएगा अब यांग में क्या यह है यूू वी यो भी ना चोथे में यू भी फिर के डि आएगा फिर इन काउन साहे पीसी फिर इन है कि इसके बाद यांग आएगा ये स्वेडिकी जी भी हो जाइगा फिर यहां पर यांग के हैं इस अब इसको हम जोड़े में जब निखेंगे पर जान देठिए अब समझ में आएगा इससे नहीं समझा रहा है तो आप देखिए आप बता रहा हूँ यह समझ रहा है नंबर 1 पर मेटल है अब अपने अंगली पी देखो यह मेटल है और तपको नंबर याद किये रहे हैं कौन कौन में पक्का याद रहेगा वह ही लिखना है अब देख लीजिए प्लॉक और्गन की साफ से आप देख लिजी वाला नमबर क्या है मेटल में क्या क्या है लंग है लंग है लंग है लंग मरेडियन और फिर लार्ग इंटेस्टाइं एसके बाद मेटल के बाद क्या है और दूसरा नमबर क्या है और अर्थ में क्या है इस टूम्हक और इस्क eleм और इसके बाद फिर परला दूसरा तिसरा फायर आया है, फायर पर क्या आया है या? EHT और S.I. EHT यानि हार्ड और इसमाल इंटरेस्ट आया है अब फिर इसमें आगे आगे है अब फिर इंट था, अब फिर इंट था, अब फिर यांग आयेगा यांग आएगा तिसमे यूरीन बलॉडर आएगा यूरीन बलॉडर अब समझ में आएगा आप लोगों को यूरीन बलॉडर चीक है ना? अब भी देखिए यहां पे स्मॉल इंटेस्टाइन और यूरीन बलॉडर एक दो हो गए, दो यांग हो गए अभी इन आएगा अभी क्या आएगा यहां? खिडिनी खिडिनी अब इसके बाज़ीन बाच्वा नमबर किसका है? यूरीन फायर का फायर में देखिए अभी एक इन आया, त्वाज़ीन आएगा तो पेरिकार्डियम यहां हो जाएगा पेरिकार्डियम और इसके बाद सन जियाओ इतना किलियर हो गया सन जियाओ इसके बाद लास्ट में छठा नमबर है उड़ का उड़ में कौंकौं से आते हैं देखेए अभी आप देखिए सन जियाओ यांग है एक यांग और चाहिए तो गॉल बलाडर क्या है अब इसके बाद इन का नमबर आया क्या है लिवर अब ऐसे ही सभी जगा अपना नमबर आएगा क्लॉप और इसी हिसाब से रहेगा क्लॉप आर्गन समझ में आ गया तो हमको बहुत सारा जो है टीटमेंट करने की आइडिया मालूप पढ़ जाएंगे क्लॉप आर्गन की एक टाइमिंग होती है उस टाइमिंग में ट्रिक्मेंट करने से बहुत प्रभाव साली प्रभाव पढ़ते हैं बॉड़ी पे तो उसको देखने के लिए पहले हमको एक नियम से क्लॉप आर्गन की हिसाब से अपना एक पॉइंट मरेडियन होने से लिए लंबर भूला नहीं है यह सीरियल लंबर हमको हमेशा याद करना है जो भी इसकी आगे स्टार्ट होगा लंग से ही इसकार्ट होगा अब आगे जब हम बढ़ा रहे हैं तो हमको अब उधर पूढ़िए अब इसी की साब से आगे हमको बढ़ना है अब जैसे पूछ के ट्रीत्मेंट करते हैं उसमें कितने पॉइंड होते हैं तो लंग के होते हैं 11 अब है किलिय मेर deux इस चमक के कितने पॉइंट होते हैं एस्टी इस्प्लीन के कितने होते हैं? किसले होते हैं? कोई बताएं? स्प्लीन में कितने पॉइंट होते हैं? स्प्लीन में 21 स्प्लीन में कितने हैं? 21 हार्ट में कितने हैं? 9 पॉइंट स्माल इंटेस्टाइम में कितने पॉइंट हैं? 19 पॉइंट स्माल इंटेस्टाइम में कितने पॉइंट हैं? 19 पॉइंट इसके बाद यूरीन ब्लॉडर में यूबी 67, 67 पॉइंट, किडिनी में 27 पॉइंट, इसके बाद पेरिकार्डियम में 9 पॉइंट, और गॉल ब्लॉडर में जीवी 44, और लीवर में 14 पॉइंट, के लिए? संजियाओ, हाँ, संजियाओ में 23 है, संजियाओ किदर गया, संजियाओ में 23 है, ठीक है सब, अब भी, अब भी जो है, इसी के आधार पे, पूरा ट्रिट्मेंट हमारा है, इसी पॉइंट के आधार पे, ये पॉइंट सब को याद होने चाहिए, ये जितने चीजे मैं लिखा रहा हूँ, ये सब याद होना चाहिए, जब याद रहेगा, तभी अपना कॉंफिटेंस लेवल बढ़ेगा, अगर याद नहीं रहेगा, तो आपको समझ में आके भी ना समझ बने रहेंगे, अगर समझदार बनना है तो याद करिए, याद करेंगे तो कांफिटेंस लेवल बढ़ेगा, तब अपने को ज़्यादा समझदार समझेंगे, आज से याद करना चालू कर दीजिए, पॉइ याद को कैसे बोलते हैं, यालियू एलेवन, यालियू एलेवन, उसका जो है सार्ट नेम क्या होता है, सार्ट नेम भी देखिए, सार्ट नेम यालियू लिखेंगे, फिर एलेवन लिखेंगे, लार्ज इंचे स्टाइन का होता है, एललाई टॉन्टी, एललाई टॉन्टी, इस ट्रमक का होता है ST45, अगर क्यूस्चन पूछा जाएगा आपके हमें, तो ऐसे ही पूछा जागा, ST40 पॉइंट कहां पर होते हैं, तो आप इसको जानते रहिए, नहीं तो आप pure 45 यहां पर है रहेंगे, तो फिर ST45 नहीं दिमाग में आएगा, इस दे बता दे रहा हूं, अभी जैसे यह LI 20 हो गया, यह LU अपना दिमाए 11 हो गया, अभी देखिए, इस में जो है SP, SP, इसका लिखेंगे, SP 21, HT, HT 9, SI, SI 19, urine bladder, UB, UB, 67, और kidney, KD, कुछ भी लिखे, KD, KD, 27, और pericardium, 9, PC, 9, और गॉल बलाडर, G, अच्छ, संजी आओ, SJ, SJ, 23, और गॉल बलाडर, GB, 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 44, और लिवर का यहल, लिव, 14, लिव, 14, लिव, 14, लिव, 14.